Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to all of you and welcome back to my channel. So dear learners, आज की इस क्लास में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is the convectional current theory. ठीक है, लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी को लेके। उसमें मैंने आपको बताया था कि अल्फ्रेड वेगनर का जो ये कंसेप्ट था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी, इसमें उसने ओशंस और कॉन्टिनेंट्स की डिस्ट्रीब्यूशन को लेके बात की थी। प्रेजेंट टाइम में भी बताया और पास्ट में बताया था कि कैसे कैसे कौन कौन सी पोजीशन में वो लाई करते थे। ठीक है, जिसमें उसने ये चीज़ बताई कि हमारे स्टार्टिंग में 250 मिलियन ईयर्स पहले एक ही सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था, that is Pangaea. 200 million years पहले उसकी ब्रेकडाउन हुई, दो में डिवाइड हुआ, upper part Laurasia and lower is Gondwana land. उसी तरह उसने कहा कि सेम ऐसे ब्रेकडाउन होती गई तो आज हमारे सेवन कॉन्टिनेंट्स बने हुए हैं। ये चीज़ ठीक, उसने कुछ एविडेंसेस दिए थे जिसको सपोर्ट किया गया था, जिसको एक्सेप्ट किया गया था, लेकिन कुछ चीज़ें उसने ऐसी अपनी थ्योरी में बताई थी जो उसकी थ्योरी में क्रिटिसाइज़ की गई थी, वो थी फोर्सेस। अब जब उसने ड्रिफ्टिंग के पीछे रीज़न बताया कि ड्रिफ्टिंग जो हुई है कॉन्टिनेंट्स की जो मूवमेंट हुई है उसके पीछे टाइडल फोर्स और पोल फ्लिंग फोर्स रिस्पॉन्सिबल है, तो उसी कॉन्सेप्ट को क्रिटिसाइज़ किया था, उसी को क्रिटिसाइज़ करके कन्वेक्शन करंट थ्योरी आई थी। मतलब एक कॉन्सेप्ट अगर कोई देता है, अगर उसकी कुछ वीक पॉइंट्स होते हैं तो उस वीक पॉइंट को दूसरा बंदा उसको क्लियर करता है। इसी तरह कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की कुछ वीकनेस थी, उन वीकनेस को रिमूव किया कन्वेक्शनल करंट थ्योरी ने। ठीक है, जो कि हम आज डिस्कस करेंगे। ये चीज़ आप थोड़ा अच्छे से समझना कि इसमें उसने ड्रिफ्टिंग के पीछे रीज़न क्या बताया था। बेसिकली इसने उस फोर्सेस के पॉइंट को क्रिटिसाइज करके अपना जो न्यू कंसेप्ट दिया था, ठीक है, हॉल्मस ने दिया था, that is convectional current theory. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या है। ठीक है, तो कन्वेक्शनल करंट थ्योरी की अगर बात की जाए, देखिए कन्वेक्शनल करंट थ्योरी जो है सबसे पहले किसने दी थी, कब दी थी, ये आपको पता होना चाहिए। आर्थर हॉल्मस ने दी थी 1930 में। ठीक है, 1930s में आर्थर हॉल्मस ने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की कुछ वीकनेस को रिमूव किया था। ठीक है, उसके क्रिटिसाइज को ख़त्म किया था। इसने ये कहा था, आर्थर हॉल्मस ने कहा कि जो हमारा मेंटल पोर्शन है अर्थ के इंटीरियर में, आपको अर्थ के इंटीरियर में मैंने स्ट्रक्चर पढ़ाया था जिसमें मैंने आपको क्रस्ट लेयर पढ़ाई थी, ठीक है, मेंटल पढ़ाई थी, ठीक है, और कोर पढ़ाई थी, ये तीन लेयर्स पढ़ाई थी। और आर्थर हॉल्मस ने कहा कि जो ये मेंटल लेयर है, कौन से वाली, ये जो मेंटल लेयर है, ठीक है, इस मेंटल लेयर में क्या है, इस मेंटल लेयर में हमारे यहाँ पे मैग्मा लाई करता है। जैसे लेयर वाइज मैंने आपको बताया था कि अपर जो क्रस्ट लेयर है उसमें रॉक्स हैं, लिथोस्फीयर लेयर उसको कहते हैं, लिथोस्फेरिक स्लैब्स हैं, ठीक है। उसके नीचे आ, हमारा मेंटल आता है, मेंटल में अपर मेंटल और लोअर मेंटल में हमारा मैग्मा आता है जिसको हम अस्थीनोस्फीयर लेयर कहेंगे। तो वो जो मेंटल है, मेंटल में ही कन्वेक्शन करंट्स जो हैं वो जनरेट होते हैं। वो कैसे होते हैं वो ये चीज़ देखनी है, ठीक है। ये जो कन्वेक्शन करंट्स है ये जनरेट होते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की वजह से। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं हमारे अर्थ के इंटीरियर में, देखिए जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे डेंसिटी ज़्यादा होती जाएगी क्योंकि हैवी एलिमेंट्स हैं। जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं हमारे अर्थ के इंटीरियर में, मेंटल में, वो क्या करते हैं, वो हीट को जनरेट करते हैं। क्या करते हैं, हीट को जनरेट करते हैं, जिससे टेम्परेचर काफ़ी हाई हो जाता है नीचे। जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं, आप देखिए ऐसा तो नहीं है कि सन की रेस हमारे अर्थ के इंटीरियर में जा रही है तो वहाँ पे उस वजह से टेम्परेचर हाई हो रहा है। सरफेस पे तो जो मेन हीट का सोर्स है वो सोलर रेडिएशन से, लेकिन इंटीरियर में इन एलिमेंट्स की वजह से हीट जनरेट होती है, जिससे टेम्परेचर जितना नीचे जाएंगे उतना हाई होता जाएगा, ठीक है। और काज क्या करता है, टेम्परेचर डिफरेंसेस में थर्मल डिफरेंसेस को, मेंटल लेयर में थर्मल डिफरेंसेस को ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो होते हैं वो जनरेट करते हैं। मतलब हीट जनरेट करें, कहीं पे टेम्परेचर हाई होता है, कहीं पे लो होता है, ठीक है। तो होता ये है कि उस लेयर में जो हमारा मैग्मा है, ठीक है, मैग्मा जो है वो क्या करता है, वो जैसे सपोज करते हैं, मैं आपको यहाँ पे ड्रा करके बताती हूँ, ये हमारी क्रस्ट लेयर थी और ये हमारा आ गया मेंटल। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये जो रीजन है ये पूरा मैग्मा है, ठीक है। अब यहाँ पे मैग्मा है तो यहाँ पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो है उन्होंने क्या किया, हीट को जनरेट किया, मीन्स यहाँ पे टेम्परेचर हाई है, ठीक। ऊपर अब यहाँ पे जब टेम्परेचर हाई हुआ तो ये मैग्मा जब कोई चीज़ मतलब गर्म होती है तो उबलती है तो वो उसका लाइट वेट हो जाता है, उसकी डेंसिटी कम हो जाती है। तो इस मैग्मा की जो डेंसिटी है वो डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है जब टेम्परेचर हाई होता है, ठीक है। जब रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हीट को जनरेट करते हैं तो टेम्परेचर हाई हो जाता है, तो मैग्मा जो है, मैग्मा की जो डेंसिटी है वो डिक्रीज होती है, जिससे मैग्मा राइज अपवर्ड करता है। क्या करता है, राइज अपवर्ड। यहाँ से मैग्मा राइज अपवर्ड करेगा, ऊपर क्या है, ऊपर लिथोस्फेरिक स्लैब से, इस तरह से प्लेट से, ठीक है। अब ये जो लिथोस्फेरिक स्लैब से मैग्मा ऊपर की ओर अपवर्ड राइज करेगा, इसको हिट करेगा, ऊपर जाएगा, टेम्परेचर ऊपर ठंडा होगा, मतलब टेम्परेचर कम होगा, तो मैग्मा ठंडा होके कूल होके नीचे की ओर आ जाएगा, नीचे आएगा, ठीक है, नीचे आएगा। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर से टेम्परेचर ज़्यादा है, फिर गर्म होगा, फिर ऊपर जाएगा, ठीक है, फिर नीचे आएगा, ठीक है, फिर गर्म होगा, ऊपर जाएगा, नीचे आएगा। ये इस तरह से करंट सिस्टम जनरेट करता है अर्थ के इंटीरियर में, ठीक है। इस तरह से क्या होता है, करंट सिस्टम जनरेट होते हैं अर्थ के इंटीरियर में और उसी को कन्वेक्शन करंट कहते हैं, क्लियर? अब ये जो कन्विक्शन करंट है, जब देखिए मैग्मा ऊपर जाएगा, हिट करेगा प्लेट को, प्लेट या पुश होगी या पुल होगी या इधर जाएगी या इधर जाएगी, कुछ तो होगा ना। अगर एक चीज़ किसी को हिट करती है वो हिलेगी तो सही ना। फिर मैग्मा जब नीचे आता है, फिर ऊपर आता है, फिर नीचे जाता है। अब जब ये मैग्मा इस तरह से कंटिन्यूसली नीचे से ऊपर अपवर्ड हो रहा है, मतलब असेंट कर रहा है, फिर डिसेंट कर रहा है, इससे ये प्लेट क्या होती है, पुश होती है। या तो प्लेट इस साइड मूव करेगी या इस साइड मूव करेगी। इस प्लेट के मूव करने से हमारे कॉन्टिनेंट जो है वो मूव किए हुए हैं। ये कन्वेक्शन करंट थ्योरी ने इस चीज़ को प्रूव किया, ठीक है, और ये एक्सेप्टेबल थ्योरी है, ठीक। अब देखिए इसमें इन्होंने आर्थर, आर्थर होल्म्स ने सिर्फ यही बात बताई कि हमारे मेंटल में इस तरह से करंट सिस्टम जो है वो जनरेट होता है मेंटल पोर्शन में, जिससे क्या होते हैं हमारी प्लेट्स जो होती हैं वो पुश और पुल होती हैं। उन प्लेट के पुश और पुल होने से हमारे कॉन्टिनेंट जो है वो मूव किए हुए, ठीक है। अब ये जो थ्योरी है, मतलब ये जो एक्सप्लेनेशन है, ये हमारे इसी मतलब जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में जो फोर्सेस को लेके बात की गई थी, उन्हीं फोर्सेस को मतलब उस पॉइंट को इन्होंने क्या किया, राइट प्रूफ किया कि फोर्सेस रिस्पॉन्सिबल नहीं है। वो जो टाइडल फोर्सेस हैं जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, या फिर वो जो पोल फ्लिंग फोर्स है, ठीक है, पोल फ्लिंग फोर्स जो है, ये दोनों फोर्सेस रिस्पॉन्सिबल नहीं है उन लैंड मासेस की मूवमेंट के लिए। उनके लिए कन्वेक्शनल करंट्स जो है वो रिस्पॉन्सिबल हैं, जो कि मेंटल लेयर में काज होते हैं। किसकी वजह से, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस के हीट, मतलब उनकी वजह से जो हीट जनरेट होती है उससे टेम्परेचर हाई होता है, जिससे मैग्मा ज़्यादा गर्म होता है, उससे उसकी डेंसिटी डिक्रीज होती है और वो राइज अपवर्ड करता है और उन प्लेट को पुश करता रहता है, ठीक है, पुश पुल करता रहता है। इससे प्लेट क्या होती है, पुश पुल होती रहती है, मतलब इधर उधर खिसकती रहती है, उनके मूव करने से ही हमारे लैंडमास मूव किए। तो आज अगर बात करें इंडिया की, तो इंडिया देखिए ना, इंडिया जो है आहिस्ता आहिस्ता इंडियन इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है, ये मैं आपको प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में ही बताऊंगी। इंडिया जिस प्लेट पे टिका हुआ है वो आहिस्ता आहिस्ता खिसकती जा रही है नॉर्थ ईस्ट की तरफ, तो उससे क्या हो रहा है, उससे नीचे मतलब ज़्यादा वो प्लेट ऊपर से हमारी दूसरी प्लेट आ रही है जिसके ऊपर एशिया टिका हुआ है, दोनों प्लेट आपस में टकरा रही हैं, एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, क्योंकि नीचे मैग्मा है, कन्वेक्शन करंट काज हो रहे हैं, ठीक है। उससे क्या हो रहा है कि उससे हमारे हिमालय जो है उनकी हाइट जो है वो कंटिन्यूसली क्या हो रही है, वो बढ़ रही है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब इसमें हम कन्वेक्शन करंट यहाँ पे अच्छे से समझेंगे इस डायग्राम में। आप देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये आपका आता है आउटर कोर, ठीक है, यहाँ पे आप अच्छे से देखेंगे। अब ये आपका आता है आउटर कोर, ठीक है, और ये आपका आता है मेंटल, ठीक है। इसके ऊपर ये जो आपकी आती है लिथोस्फीयर, ये आपकी आती है क्रस्ट लेयर। अब मेंटल में देखिए, ये जो आपको रेड कलर का दिख रहा है, यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, ये मैग्मा यहाँ पे गर्म होके ऊपर जा रहा है, ऊपर जाके ठंडा होके फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी मैग्मा जो है गर्म होके ऊपर जा रहा है, फिर मतलब वापस ठंडा होके नीचे सिंक कर रहा है, फिर ये असेंट हो रहा है, ये डिसेंट हो रहा है। इस तरह से ये पूरा एक सेल बनता है जिसको कन्वेक्शन सेल कहते हैं।
अब जब ये मतलब बार बार मैग्मा की मूवमेंट होती है, उसी से प्लेट मूव करती है, उसी से जब हमारी लिथोस्फेरिक स्लैब मूव करती है, उसके ऊपर जो लैंड मास जो हमारे मतलब माउंटेन्स हैं, जो हमारी पूरी लैंड मास है, वो भी उसी के साथ साथ क्या करती रहती है, मूव करती रहती है। तो ये था कि उन फोर्सेस की की वजह से नहीं मूव किए, वो कन्वेक्शन करंट्स की वजह से मूव किए हुए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इस डायग्राम में और भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं, लेकिन आप इसमें सिर्फ इतना ही याद रखेंगे, जैसे प्लेट्स देखिए सिंक कर रही है नीचे की ओर, क्यों? क्योंकि प्लेट मूव कर रही है तो ये प्लेट भारी है तो ये आगे तो नहीं जाएगी, आगे दूसरी प्लेट है, ये नीचे की ओर मूव कर रही है, जिससे सबडक्शन जोन क्रिएट हो रहा है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ओशन ओशंस अगर है तो ओशन के अंदर जब प्लेट ये इधर जाएगी, ये इधर जाएगी, है ना, आप एरो देख के समझ रहे हैं। यहाँ पे जो सेंटर में जो मैग्मा ऊपर जाएगा तो ये ओशनिक रिजेस को बनाएगा। ये चीज़ें हम थोड़ा बाद में कवर करेंगे, ये मैं आपको सिर्फ इस डायग्राम में बता रही हूँ कि ये चीज़ चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब देखिए मैग्मा की वजह से यहाँ पे पुश और पुल पुश होती है प्लेट, मतलब एक दूसरे से दूर दूर जाती है, ठीक है। यहाँ पे मतलब प्लेट जो होती है वो फ्लो करती है इस कन्वेक्शन करंट के करंट के ऊपर। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूँ, ओशन है, ओशन का वाटर है, नीचे वाटर की मूवमेंट करंट्स तो चलती रहती है वाटर में, ठीक है। उस वाटर के ऊपर अगर कोई चीज़ है तो वो उस करंट के साथ साथ मूव करती रहेगी, मतलब फ्लोट करेगी उसके ऊपर। उसी तरह ये प्लेट्स भी इस मैग्मा के ऊपर फ्लोट करती हैं, जिससे हमारे लैंड मासेस भी मूव करते रहते हैं। क्लियर, ये चीज़ आप याद रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक और डायग्राम है जिसके थ्रू मैं आपको ये चीज़ यहाँ पे क्लियर करूंगी। देखिए ये जो डायग्राम है, एक सेकंड, ये जो डायग्राम है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है, ये आपने ड्रा भी करनी है इस थ्योरी के साथ, ये डायग्राम आपकी शीट पे होनी भी चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये जो डायग्राम है ये जस्ट, ये आपकी कोई एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, आपने कोई ड्रा नहीं करना, ये जस्ट मैं आपको ये बता रही हूँ कि कन्वेक्शन करंट कैसे काज होते हैं। जैसे मैं आपको अर्थ के सरफेस की एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे आपको पता है कि अर्थ की सरफेस पे जो एयर होती है वो गर्म होती है, वही एयर ऊपर जाती है, गर्म हवा हल्की होती है वो हमेशा राइज अपवर्ड करती है, ऊपर जाती है ना, यहाँ कहीं क्लाउड्स बनाएगी, बारिश करेगी ना, ठंडी होके फिर नीचे आएगी, फिर गर्म होगी फिर ऊपर जाएगी, ठंडी होके फिर नीचे आएगी, मतलब राइज अपवर्ड करेगी वापस सिंक करेगी, असेंट करेगी डिसेंट करेगी, ठीक है। इससे ये इस तरह से कन्वेक्शन करंट काज होता है। तो हमारे इंटीरियर मेंटल में भी यही कन्वेक्शन करंट काज होता है, जिससे हमारी लिथोस्फेरिक स्लैब इनके ऊपर क्या करती रहती हैं, मतलब मूव करती रहती हैं, जिससे हमारे लैंड मासेस भी मूव करते हैं, क्योंकि लैंड मासेस उन प्लेट्स के ऊपर टिके हुए हैं। तो I think आपको ये थ्योरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के इस क्रिटिसिज्म को मतलब इस थ्योरी ने दूर किया था, जो कि ड्रिफ्ट के पीछे रीज़न था, ठीक। अब इसके बाद की जो थ्योरी आएगी वो हमारी आएगी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, उसमें हम हो पूरा प्लेट्स के बारे में डिटेल जो कंसेप्ट है वो डिस्कस करेंगे। ओके, तो थैंक यू सो मच।